नमस्कार, स्वागत है आपका Samachar Express में और मैं आपके साथ विदिशा शांडिल्य। कृषि कानूनों के खिलाफ किसानों का आंदोलन बढ़ता ही जा रहा है। आज वीरवार को किसानों का आंदोलन 30वें दिन में प्रवेश कर गया है। किसान दिल्ली के सिंघू बॉर्डर पर डेरा जमाए बैठे हैं। सर्दी की परवाह किए बिना वहां पर रह रहे हैं। किसानों की सरकार के साथ कई बार वार्ता हो चुकी है जो विफल रही है। किसानों का स्पष्ट तौर पर कहना है कि कृषि कानून का विरोध तब तक जारी रहेगा जब तक कृषि कानून खत्म नहीं किए जाते। यहां यह भी बता दें कि किसानों ने सरकार से बातचीत का प्रपोजल बुधवार को भी ठुकरा दिया है। किसानों ने कहा कि सरकार के प्रपोजल में दम नहीं, नया एजेंडा लाएं तभी बात होगी। सरकार किसानों की अनदेखी कर आग से खेल रही है, उसे जिद छोड़नी चाहिए। आपको बता दें कि कृषि मंत्रालय के संयुक्त सचिव विवेक अग्रवाल ने 20 दिसंबर को किसान नेता डॉक्टर दर्शन पाल को प्रपोजल भेजा था, जो किसानों को रास नहीं आ रहा है। किसान संगठन राष्ट्रीय किसान आयोग की सिफारिश के मुताबिक न्यूनतम समर्थन मूल्य पर सभी फसलों की खरीद की कानूनी गारंटी की मांग कर रहे हैं। किसानों का मानना है कि बिजली अधिनियम विधेयक के ड्राफ्ट पर प्रस्ताव साफ नहीं है। जब तक आप क्रॉस सब्सिडी बंद करने के प्रोविजन के बारे में साफ नहीं करते तब तक इस पर जवाब बेकार है। हम बातचीत के लिए तैयार हैं और इंतजार कर रहे हैं कि सरकार कब खुले मन और साफ नीयत से इस चर्चा को आगे बढ़ाए। किसानों का कहना है कि अपील करते हैं कि बेकार के बदलाव के खारिज प्रस्ताव को दोहराने के बजाय ठोस प्रस्ताव भेजें ताकि उसे एजेंडा बनाकर बातचीत दोबारा शुरू की जा सके। वहीं बता दें कि कृषि कानून वापस लेने की मांग कर रहे किसानों के समर्थन में विपक्षी नेता आज राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद से मिलेंगे। वे 2 करोड़ किसानों के साइन किए हुए ज्ञापन को राष्ट्रपति को सौंपेंगे। विपक्ष का डेलीगेशन राहुल गांधी के नेतृत्व में विजय चौक से राष्ट्रपति भवन तक मार्च निकालना चाहता था, लेकिन इसकी इजाजत नहीं मिली। सिर्फ 3 नेताओं को राष्ट्रपति से मिलने की परमिशन दी गई है। बताते चले कि हरियाणा और पंजाब समेत कई राज्यों से किसानों का दिल्ली पहुंचने का सिलसिला जारी है। 26 दिसंबर को पंजाब के खनौरी से और 27 दिसंबर को हरियाणा के डबवाली से 15-15 हजार किसान दिल्ली के लिए रवाना होंगे। वहीं बता दें कि किसान दिवस पर भी तीनों कृषि कानूनों के विरोध में दिल्ली बॉर्डर पर आंदोलनरत अन्नदाताओं और सरकार के बीच वार्ता पर गतिरोध बरकरार रहा।
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड Subscribe करें। धन्यवाद।
JBD Banquets लाए हैं Incredible Marriage Palace Rajgharana and the finest banquet hall Jyoti Garden. World class catering, centrally air conditioned, lush green lawns, state of the art lighting.
A perfect venue for wedding, launching and parties. Rajgharana and Jyoti Garden at JBD Banquets Enterprise.